Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. मेरा नाम है akshay Mishra और आप पढ़ रहे हैं हमारा subject Fluid Machinery. इसके प्रीवियस वाले वीडियो में हमने देखा कि हमने फोर्स निकाली किस पे, एक कर्व्ड प्लेट पे, जब जेट उसमें सेंटर में स्ट्राइक करता है। अब हमारा जो अब ये वाला वीडियो होगा ये किस पे बेस्ड होगा, जब जेट किसी कर्व्ड प्लेट पे टेंजेंशियली स्ट्राइक करेगा। हम किसका केस पढ़ रहे थे, हम मूविंग का केस पढ़ रहे थे। हमने स्टेशनरी का केस कंप्लीट कर दिया था हमारे प्रीवियस वीडियो में। तो इस वाले वीडियो में हम क्या देखेंगे कि जब एक जेट किसी कर्व्ड प्लेट को टेंजेंशियली स्ट्राइक करेगा और वो कर्व्ड प्लेट भी मूव कर रही होगी, बट वो किस डायरेक्शन में मूव कर रही होगी, जिस डायरेक्शन में जेट मूव कर रहा है उसके अलग डायरेक्शन में मूव कर रही होगी, तब वो उस पर कैसी फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। ठीक है, तो मैं अपने टॉपिक का नाम लिखता हूं यहाँ पे। क्या था हमारा टॉपिक का नाम, हम क्या टॉपिक पढ़ रहे थे, force exerted by jet on curved plate moving in direction of jet। ठीक है, हम ये वाला केस पढ़ रहे थे कि force exerted by a jet on a curved plate moving in a direction of jet. हमने इस केस में हमारा जो पहला टॉपिक था हमने वो कंप्लीट कर दिया था। हमारा पहला टॉपिक क्या था कि जब जेट सेंटर में स्ट्राइक करेगा। ठीक है, ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया था। अब हम क्या देखेंगे कि जब जेट किसी कर्व्ड प्लेट में टेंजेंशियली स्ट्राइक करेगा तो वो उसमें कैसी फोर्स पैदा करेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ हमारे अभी जो हम टॉपिक कर रहे हैं उसका नाम लिख देता हूं। बी टॉपिक हमारा क्या रहेगा, जेट स्ट्राइक्स टेंजेंशियली। इस केस में क्या होगा कि हमारा जो जेट है वो कर्व्ड प्लेट को टेंजेंशियली स्ट्राइक करेगा। और एक और चीज, यदि वो उसको टेंजेंशियली स्ट्राइक कर रहा है तो जो लॉस ऑफ एनर्जी होगी इंपैक्ट के कारण वो क्या होगी, जीरो होगी। हम पिछले केसेस में देखते आए कि जब भी कोई दोनों, यदि दोनों चीज मूव कर रहे हैं, जेट और प्लेट दोनों मूव कर रहे हैं, तो उसमें जो जेट होता है वो अपनी कौन सी वेलोसिटी से प्लेट को स्ट्राइक करेगा, अपनी रिलेटिव वेलोसिटी से स्ट्राइक करेगा। जो रिलेटिव वेलोसिटी क्या होगी, वेक्टर डिफरेंस होगी, किसका, एब्सोल्यूट वेलोसिटी का और प्लेट की वेलोसिटी का। तो चलिए हमारा केस शुरू करते हैं हम। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगा, हम ये वाला केस पढ़ना शुरू कर रहे हैं जेट स्ट्राइक टेंजेंशियली। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे when jet strikes tangentially, ठीक है, जब जेट टेंजेंशियली स्ट्राइक करेगा किसको, कर्व्ड प्लेट को, तो इस केस में क्या होगा, loss of energy due to impact क्या हो जाएगी, जीरो, मतलब कोई भी एनर्जी का लॉस नहीं होगा। और यदि कोई चीज किसी को टेंजेंशियली स्ट्राइक कर रही है तो वो उसका पूरा ऐसे पेरीफेरी फॉलो करेगी। इस केस में क्या होगा, उसमें कोई भी इंपैक्ट एग्जर्ट नहीं होगा और एनर्जी का कोई भी लॉस नहीं होगा। तो यहां पे मैं लिखूंगा loss of energy due to impact is zero, ठीक है। तो उसमें टेंजेंशियली स्ट्राइक करेगा तो हमारी loss of energy due to impact क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब अगला चीज हम ये देखेंगे कि जेट अपनी कौन सी वेलोसिटी से उसको उस कर्व प्लेट को स्ट्राइक करेगा। तो वेलोसिटी विथ which, ठीक है, अब हम किसकी बात करेंगे, हम उसकी बात करेंगे जिस वेलोसिटी की, उस वेलोसिटी की जिस वेलोसिटी से जेट उस कर्व्ड प्लेट में स्ट्राइक करेगा। तो ये वेलोसिटी क्या होती थी, हम देखें कि हम इसको लेते हैं क्या, VR, relative velocity लेते हैं हम हमारी। अब यहां पे हम क्या करेंगे, दो सबस्क्रिप्ट यूज करेंगे, एक होगा हमारा 1 और 2। 1 किसके लिए होगा, 1 हमारा इनलेट के लिए होगा और 2 हमारा आउटलेट के लिए होगा। तो मैं यहां पे लिख देता हूं VR1, मतलब ये हमारी क्या होगी, रिलेटिव वेलोसिटी होगी इनलेट की। और हमें पता है कि VR1 क्या होता है, डिफरेंस होता है किसकी वेलोसिटी का, एब्सोल्यूट वेलोसिटी का जेट की और प्लेट की वेलोसिटी जिसको हम u से डिनोट करते हैं उसका ये डिफरेंस होता है। तो ये जो VR होगा ये क्या होगा, अब ये वेलोसिटी है तो ऑब्वियस सी बात है इसका मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन भी होगा और ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो VR1 की वैल्यू कैसे निकलेगी, वो एक वेक्टर डिफरेंस होगा किसका, जेट की वेलोसिटी का। और जेट की वेलोसिटी कौन सी, एब्सोल्यूट, जिस वेलोसिटी से जेट नोजल से निकल रहा है, ठीक है, उसका माइनस प्लेट की वेलोसिटी का। प्लेट की वेलोसिटी, अब सबस्क्रिप्ट हमारा जो 1 है वो क्या डिनोट करता है, इनलेट पे। प्लेट की वेलोसिटी इनलेट पे जो होगी उन लोग दोनों का वो डिफरेंस होगा। जब हमारा मेन वेलोसिटी ट्रायंगल देखेगा बनेगा तो उसमें आप ये सब चीजें आपकी आराम से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और एक और चीज, हम अब हमारी अगली चीज क्या आती है कि इसके पहले वाले केस में हमने देखा था जब जेट सेंटर में स्ट्राइक करता है तो दोनों का डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट सेम था। जेट इस डायरेक्शन से स्ट्राइक करता है तो कर्व्ड प्लेट भी उसी डायरेक्शन में मूव कर रही। इस केस में क्या होगा, जब जेट टेंजेंशियली स्ट्राइक करेगा तो जो कर्व्ड प्लेट का मूविंग डायरेक्शन होगा वो जेट के साथ नहीं होगा, वो कर्व्ड प्लेट किसी अलग डायरेक्शन में मूव कर रही है जेट के। तो यहां पे मैं एक पॉइंट लिख दूंगा, क्या, plate is moving in different direction of jet. ठीक है, ये हमारे स्टार्टिंग के तीन एजम्पशन है। ठीक है, तो चलिए हम हमारा वेलोसिटी ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम अपनी कर्व्ड प्लेट बनाएंगे। ये होगी हमारी कर्व्ड प्लेट। ठीक है, अब जेट जिस वेलोसिटी से फ्लूइड जेट से निकलेगा वो क्या होगी, उसकी एब्सोल्यूट वेलोसिटी होगी। तो उस वेलोसिटी को हम कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, वो वेलोसिटी हमारी क्या हो जाएगी, v1। ठीक है, अब ये किससे निकलेगी, नोजल से निकलेगी, तो हम अपना नोजल भी बना लेते हैं यहाँ पे। ये क्या होगी हमारी नोजल। ठीक है, अब क्या होगा कि ये जो प्लेट का इनलेट है हमें यहां की वेलोसिटी पता रहती है, क्योंकि प्लेट किस वेलोसिटी से मूव कर रही है, प्लेट u velocity से मूव कर रही है, तो इनलेट पे हमें प्लेट की वेलोसिटी पता रहती है, तो उस वेलोसिटी को हम यहां पे कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो ये वाला जो हमारा हो जाएगा वेलोसिटी, ये वेलोसिटी हमारी क्या हो जाएगी, u1। ठीक है, ये वाली वेलोसिटी हमारी u1 हो जाएगी। और जो एब्सोल्यूट वेलोसिटी है v1, वो जो डायरेक्शन ऑफ मोशन है, ये जो u1 है ये क्या है, प्लेट की वेलोसिटी है डायरेक्शन ऑफ मोशन में, इसके साथ जो एंगल बनाती है उस एंगल को बोलते हैं हम क्या, अल्फा। ठीक है, ये अल्फा क्या होता है, इसको हम बोलते हैं नोजल एंगल या guide blade angle at inlet, क्योंकि हम इनलेट की बात कर रहे हैं। ठीक है, अब हमें दो वेलोसिटीज मिल गई है u1 और v1, तो इन्हीं का जो वेक्टर डिफरेंस होता है वो क्या होता है, रिलेटिव वेलोसिटी होती है। और ये वही रिलेटिव वेलोसिटी होती है जिस वेलोसिटी से जेट स्ट्राइक करता है इस कर्व्ड प्लेट को। तो हम अपनी रिलेटिव वेलोसिटी बना लेते हैं, ये हो जाएगी हमारी VR1। ठीक है, ये वाली जो वेलोसिटी हमारी जो क्लोजिंग साइड होगा ट्रायंगल का वो हमारा हो जाएगा VR1। ठीक है, और इसी वेलोसिटी से क्या होगा, जेट स्ट्राइक करेगा इस कर्व्ड प्लेट को और इस कर्व्ड प्लेट की वो पूरी पेरीफेरी फॉलो करेगा। ठीक है, अब इसके बाद दो वेलोसिटी और बचती है, एक होती है VW1 और एक VF1। वो क्या होते हैं, वो जो एब्सोल्यूट वेलोसिटी होती है उन्हीं के दो कंपोनेंट्स होते हैं, डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ और नॉर्मल के साथ। तो यदि इस v1 को मैं, डायरेक्शन ऑफ मोशन क्या है हमारा उस तरफ है, यदि मैं इसको रिजॉल्व करता हूं यहां पे, तो ये वाली हमारी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ये वाली जो हमारी वेलोसिटी, यदि मैं v1 को ऐसे रिजॉल्व करूं तो ये वाली वेलोसिटी हमारी हो जाएगी VW1। अब इस v1 का एक नॉर्मल कंपोनेंट भी बनेगा यहां पे, यदि इसको यहां शिफ्ट कर दें तो वो क्या होगी, वही होती है हमारी फ्लो वेलोसिटी। तो इसको मैं यहां से इसको क्लोज कर दूंगा ये। ठीक है, तो ये जो हमारा डिस्टेंस होगा, ये मैग्नीट्यूड होगा, ये हमें क्या शो करेगा, ये हमें शो करेगा VW1, ठीक है। और ये जो वेलोसिटी होगी, ये वेलोसिटी क्या होगी, VF1, ठीक है। तो VW1 क्या हुआ हमारा, कंपोनेंट हुआ किसका, एब्सोल्यूट वेलोसिटी का डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ। और ये जो VF1 है ये क्या है, एब्सोल्यूट वेलोसिटी का ही कंपोनेंट है नॉर्मल डायरेक्शन में, किसके, कर्व्ड प्लेट पे, ठीक है। अब जो रिलेटिव वेलोसिटी, जो ये बीच वाली चीज है VR1, ये डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ जो एंगल बनाएगी, डायरेक्शन ऑफ मोशन मतलब हमारा ये वाला, इसके साथ जो एंगल बनाएगी उस एंगल को हम बोलते हैं थीटा। थीटा को हम बोलते हैं ब्लेड एंगल या vane angle at the inlet. Guide blade angle किसको बोलते हैं, ये अल्फा को बोलते हैं जो नोजल एंगल बनाता है, ठीक है। अब क्या होगा, जब इसको वो अपनी रिलेटिव वेलोसिटी से स्ट्राइक करेगा तो वो जो प्लेट है वो प्लेट के ऊपर पूरा रिलेटिव वेलोसिटी से फॉलो करेगा। प्लेट के ऊपर जेट की वेलोसिटी क्या होगी, रिलेटिव वेलोसिटी होगी। तो वो उसी वेलोसिटी से यहाँ पे, उसी वेलोसिटी से प्लेट के वो आउटलेट पे बाहर निकलेगा, ठीक है। तो यहां पे जिस वेलोसिटी से वो बाहर निकलेगा वो वेलोसिटी होगी हमारी क्या, VR2। ये वाली हमारी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, VR2, ठीक है। हमें प्लेट के आउटलेट पे उसकी वेलोसिटी पता होगी, उस वेलोसिटी को हम किससे डिनोट करेंगे, U2 से, ठीक है। अब जनरली क्या होता है, जब हम सॉल्व करने जाते हैं तो हमें V1 की वैल्यू दी रहती है, U1 की वैल्यू दी रहती है, हमें एंगल दिया रहता है, तो उसकी मदद से हम क्या करते हैं, VR1 निकाल लेते हैं। प्लेट में कोई भी लॉस नहीं हो रहा है ये एज्यूम करते हैं, तो ये VR1 ही पूरा प्लेट के ऊपर फ्लो करता है और VR2 बन के बाहर निकलता है। तो हम क्या लेते हैं, VR1 equal to VR2, ठीक है। हमें VR2 की वैल्यू पता रहती है, हमें U2 की वैल्यू पता रहती है। U2 की वैल्यू क्या है कि प्लेट की वेलोसिटी है आउटलेट पे, आउटलेट पे प्लेट की वेलोसिटी कितनी है। तो इसकी मदद से हमें क्या मिल जाता है, इसकी मदद से हमें V2 मिल जाता है, V2 मिल जाता है। और ये V2 क्या होता है, V2 होता है absolute velocity at outlet, outlet पे एब्सोल्यूट वेलोसिटी क्या है, ठीक है। अब जो ये VR2 है वो जो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल बनाएगा, इस एंगल को हम क्या बोलते हैं, फाई, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ जो VR2 angle बनाएगा, ये ऐसे ये जो एंगल बनाएगा, इस एंगल को हम बोलते हैं फाई, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे थीटा था, VR1 theta बना रहा था, वैसे यहाँ VR2 क्या बनाएगा, फाई बनाएगा। थीटा को हम यहाँ क्या बोलते थे, थीटा को हम यहाँ बोलते थे ब्लेड और vane angle at the inlet. वैसे यहाँ पे फाई क्या होगा, ब्लेड और vane angle at the outlet. क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लेट क्या है, अनसिमेट्रिकल है। हमने देखा था कि हम एक अनसिमेट्रिकल का केस पढ़ेंगे, इसलिए यहाँ पे दोनों एंगल सेम बना रहे हैं। यदि ये प्लेट सिमेट्रिकल होती तो थीटा और फाई में कोई डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। अब उसके बाद हमें अपना थर्ड क्लोजिंग साइड मिल गया, V2 मिल गया, ठीक है। ये क्या है, हमारी एब्सोल्यूट वेलोसिटी है, कहां पे, आउटलेट पे। तो जैसे यहाँ पे इनलेट पे जो V1 का हमने दो कंपोनेंट बनाया था, एक VW1 और एक VF1, वैसे ही हम आउटलेट के V2 का भी दो कंपोनेंट बनाएंगे। तो एक क्या होगा हमारा, ठीक है, तो ये वाली जो वेलोसिटी होगी हमारी ये क्या हो जाएगी VW2, और ये वेलोसिटी क्या हो जाएगी VF2। आप देख सकते हैं कि ये जो V2 है ये इसी के दो कंपोनेंट है। यदि मैं इसको रिजॉल्व कर दूं किसके साथ, डायरेक्शन ऑफ मोशन में जो यदि मैं इसको रिजॉल्व कर दूं तो ये क्या बन जाएगा V2। ये एब्सोल्यूट वेलोसिटी का कंपोनेंट है और इसको हम क्या बोलते हैं, व्हर्ल वेलोसिटी एट आउटलेट। ठीक है, और यदि इसका हम नॉर्मल डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ एक कंपोनेंट बनाएं तो वो क्या बनेगा हमारा VF2, और VF2 को हम क्या बोलते हैं, फ्लो वेलोसिटी। ठीक है, अब हम एंगल की बात करते हैं। जैसे एब्सोल्यूट वेलोसिटी इनलेट पे अल्फा बना रही थी, तो यहां वाला जो एंगल होगा इस एंगल को हम क्या बोलेंगे, बीटा। बीटा मतलब क्या होगा, guide blade angle at the outlet. ठीक है, तो चलिए अब हम पूरी वेलोसिटीज के बारे में लिख लेते हैं। ठीक है, तो यहां पे लिखूंगा मैं लेट। ठीक है, सबसे पहले V1 and V2। V1 और V2 क्या है हमारे एब्सोल्यूट वेलोसिटी, ठीक है, V1 और V2 क्या है हमारी एब्सोल्यूट वेलोसिटी है, कहां पे, इनलेट पे और आउटलेट पे। ठीक है, उसके बाद U1 and U2, U1 and U2 क्या है हमारी प्लेट की वेलोसिटी है, कहां पे, इनलेट पे और आउटलेट पे। यहां पे U1, यहां पे U2। तो मैं यहां पे लिखूंगा वेलोसिटी ऑफ प्लेट, या हम इसको क्या बोल सकते हैं, वेन भी बोल सकते हैं। कहां पे, एट इनलेट एंड आउटलेट। ठीक है, किसकी है, प्लेट की वेलोसिटी कहां पे, इनलेट एंड आउटलेट पे, क्या U1 और U2। ठीक है, उसके बाद क्या आता है VR1 और VR2, VR1 and VR2। ये क्या है, relative velocity of jet, relative velocity of jet and plate at inlet and, ठीक है, VR1 और VR2 क्या है, relative velocity of jet and plate at inlet and outlet. 1 मतलब इनलेट, 2 मतलब आउटलेट, ठीक है। अब उसके बाद हम एंगल की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमारा एंगल क्या होगा, अल्फा और बीटा। तो यहां पे मैं लिखूंगा अल्फा एंड बीटा। अब ये अल्फा और बीटा को हम क्या बोलेंगे, अल्फा और बीटा को बोलेंगे angle made by absolute velocity with direction of motion, ठीक है। ये अल्फा क्या है, देखो अल्फा v1 के साथ बना रहा है और यहाँ बीटा v2 के साथ बना रहा है, तो angle made by absolute velocity with direction of motion. तो यहां पे मैं लिख दूंगा मेड बाय एब्सोल्यूट वेलोसिटी, ठीक है। और एब्सोल्यूट वेलोसिटी क्या है उसको भी हम यहां ब्रैकेट में लिख लेते हैं, वो है हमारी v1 and v2, यही है हमारी एब्सोल्यूट वेलोसिटी। और ये किसके साथ एंगल बना रही है, विथ डायरेक्शन ऑफ मोशन, ठीक है। और हमने एक और चीज देखी कि इसको हम एक और किस चीज से बोल सकते हैं, इसको हम बोल सकते हैं गाइड ब्लेड एंगल, ठीक है, guide blade angle at inlet and outlet. तो यहां पे मैं लिख दूंगा क्या, guide blade angle at inlet and outlet, ठीक है। ये क्या होगा हमारा गाइड ब्लेड एंगल कहां पे, इनलेट पे और आउटलेट पे, ठीक है। अब उसके बाद हम हमारे अगले एंगल्स की बात करते हैं। हमारे अगले एंगल्स क्या होंगे, थीटा और बीटा, थीटा और फाई, सॉरी थीटा और फाई। ये जो थीटा और फाई है ये एंगल्स कौन बना रहा है, आप देख सकते हैं VR1 और VR2 बना रहे हैं। मतलब हम क्या बोल सकते हैं कि थीटा और फाई क्या है, angle made by relative velocity with direction of motion. जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ जो एंगल बना रही है वही है हमारा थीटा और फाई। यहां पे भी relative velocity direction of motion के साथ एंगल बना रही है, तो यहां पे मैं लिखूंगा क्या, थीटा एंड फाई। तो यहां पे लिख देंगे हम क्या, angle made by रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है, angle made by relative velocity. अब रिलेटिव वेलोसिटी क्या है हमारी, हम जानते हैं VR1 और VR2। तो यहां पे हम ब्रैकेट में लिख देंगे क्या, VR1 and VR2, और ये एंगल किसके साथ बना रहे हैं, विथ डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ। तो मैं यहां लिख दूंगा विथ डायरेक्शन ऑफ मोशन, ठीक है। अब हम एक और चीज देखें हैं कि इसको हम क्या बोल सकते हैं, अल्फा सॉरी थीटा और फाई को हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम बोल सकते हैं ब्लेड या vane angle at the inlet and outlet. Alpha और बीटा को हम क्या बोलते थे, अल्फा और बीटा को बोलते थे हम गाइड ब्लेड एंगल। इसको हम क्या बोलेंगे, ब्लेड या vane angle at the inlet and outlet, क्योंकि रिलेटिव वेलोसिटी जो एंगल बनाएगी वही तो प्लेट का एंगल होगा, क्योंकि वो टेंजेंशियली एंगल बनाती है। तो यहां पे मैं लिख दूंगा क्या, ब्लेड और vane angle at inlet and outlet, ठीक है, ब्लेड और vane angle at inlet and outlet, ठीक है। उसके बाद हम हमारी क्या और कौन सी दो वेलोसिटी बचती है, एक बचती है हमारी VW1, VW2, VF2, VF1। अब हमें दो चीज के बारे में लिखते हैं, VW1 और VW2। तो हम यहां लिख लेते हैं क्या, हमारा VW1 and VW2 क्या है। तो VW1 और VW2 क्या है, कंपोनेंट है किसके, कंपोनेंट ऑफ एब्सोल्यूट वेलोसिटी के। एब्सोल्यूट वेलोसिटी का कंपोनेंट है, और एब्सोल्यूट वेलोसिटी क्या है हमारी, वही V1 and V2, ठीक है। किसका, कहां का कंपोनेंट है ये, with sorry in direction of motion, component of absolute velocity V1 and V2 in direction of motion, ठीक है। और V1 और VW2 को हम एक और चीज क्या बोलते हैं, व्रिल वेलोसिटी या velocity of whirl at the inlet and outlet. तो यहां पे मैं लिख दूंगा क्या, Vril velocity at inlet and outlet, ठीक है। उसके बाद हमारी लास्ट चीज क्या बची, लास्ट चीज बची हमारी VF1 and VF2, ठीक है। फिर से डायग्राम देखेंगे कि VF1 और VF2 क्या है, ये देख सकते हैं हम VF1 और VF2, ये इसको हमने क्या बताया था कि ये इसी का कंपोनेंट है, किसका, नॉर्मल। ये जो V2 है इसका नॉर्मल कंपोनेंट है, मतलब एब्सोल्यूट वेलोसिटी का नॉर्मल कंपोनेंट किसके, प्लेट के साथ। तो यहां पे हम लिखते हैं component of absolute velocity in normal direction of plate, ठीक है। और इसको हम क्या बोलते हैं, flow velocity at inlet and outlet. Inlet मतलब 1, आउटलेट मतलब 2, तो VF1 क्या हो जाएगा, flow velocity at the inlet, VF2 क्या हो जाएगा, flow velocity at the outlet. तो यहां पे लिख दूंगा मैं flow velocity at inlet and outlet, ठीक है। तो ये सारी टर्मिनोलॉजीज की बात हो गई जो उस वेलोसिटी ट्रायंगल्स में यूज होती है। मेरे हिसाब से आपको सारी चीजें समझ में आ रही होगी कि इसमें क्या क्या चीजें लगती हैं, ठीक है। अब उसके बाद चलिए हम आगे बढ़ेंगे। यदि when smooth है, यदि हम बोलते हैं कि वेन को हम एकदम अच्छे से पॉलिश करके रखें और वेन एकदम स्मूथ है, इसमें एनर्जी का कोई लॉस नहीं हो रहा है, तो हम ये चीज देख चुके हैं कि VR1 जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, VR2 के बराबर हो जाएगा। मतलब जो वेलोसिटी इस कर्व प्लेट को फॉलो करेगी उसी वेलोसिटी से वो क्या हो जाएगी, बाहर निकल जाएगी। और वो कौन सी वेलोसिटी होगी, अपनी रिलेटिव वेलोसिटी होगी। तो यहां पे मैं लिखता हूं क्या, if plate is smooth, ठीक है, यदि प्लेट हमारी स्मूथ है, ठीक है, तो हमारी जो वो है क्या, रिलेटिव वेलोसिटी, मतलब VR1 किसके बराबर हो जाएगी, VR2 के बराबर हो जाएगी, ठीक है। यदि हमारी प्लेट स्मूथ है तो VR1 हमारी किसके बराबर हो जाएगी, VR2 के बराबर हो जाएगी, ठीक है। एक और चीज, अब हम देख सकते हैं कि इसको ये जेट ऐसे स्ट्राइक कर रहे हैं, प्लेट इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है। तो जो इनलेट की वेलोसिटी है प्लेट की और आउटलेट की वेलोसिटी है वो सेम हो सकती है इस केस में, इस केस में वो सेम हो जाती है, मगर जब हम रेडियल कर्व्ड वेन्स की बात करते हैं उस केस में वो डिफरेंट होती है। तो ये पॉइंट और ये पॉइंट की वेलोसिटी सेम होगी। इसका मतलब हम क्या बोल सकते हैं कि velocity at inlet and outlet of the plate is same. तो यहां पे मैं लिखूंगा क्या, velocity at inlet and outlet of plate is same। यदि वेलोसिटी इनलेट और आउटलेट में प्लेट की सेम होती है तो इस केस में क्या होगा, हमारा पूरा बराबर हो जाएगी। क्या, u1 equal to u2 हो जाएगा इक्वल टू u, मतलब ये पॉइंट्स की वेलोसिटी सेम होगी क्योंकि प्लेट इसी डायरेक्शन में मूव कर रही है और सेम मूव कर रही है, तो इन दोनों पॉइंट्स की वेलोसिटी सेम हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब हम फोर्स कैलकुलेट करते हैं। फोर्स हम कौन से डायरेक्शन में निकालेंगे, किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में प्लेट मूव कर रही है। तो हम लिखते हैं यहां पे क्या, force exerted by jet in direction of motion, ठीक है। अब हम फोर्स कैलकुलेट करते हैं जो जेट एक्सर्ट करेगा इस प्लेट पे कौन से डायरेक्शन ऑफ मोशन में, तो वो क्या होगी, डायरेक्शन ऑफ मोशन क्या होगा, मतलब Fx होगा। मतलब हम क्या कैलकुलेट करेंगे, Fx की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो हमारा Fx क्या हो जाता है, अब हम यहां से अपना फिर से इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन लगा देंगे जो हम अभी तक पूरा लगाते आ रहे हैं। तो वो क्या होगा, m dot bracket में v1x minus v2x, यही चीज हम अभी तक यूज करते आ रहे हैं, ठीक है। अब यहां पे हम m dot की वैल्यू के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। M dot क्या होगा, हमारा मास फ्लो रेट होगा, कि हमारा मास फ्लो रेट क्या होगा। तो यहां पे मैं लिखूंगा क्या, मास फ्लो रेट, ठीक है। और ये क्या होगा हमारा m dot, इसकी वैल्यू क्या होगी कि मास, इसकी वैल्यू हम देख चुके हैं कि क्या होती है, रो ए रो ए होती है और <clears throat> velocity होती है जिस वेलोसिटी से जेट प्लेट को स्ट्राइक करते रहता है। तो यहां पे किस वेलोसिटी से जेट प्लेट को स्ट्राइक कर रहा है, यहां पे वो अपनी रिलेटिव वेलोसिटी से स्ट्राइक कर रहा है। तो मास फ्लो रेट के एक्सप्रेशन में भी क्या होगी, जो वेलोसिटी होगी वो रिलेटिव वेलोसिटी ही होगी, मतलब VR1। ठीक है, ये हमारी m dot की वैल्यू हो जाएगी। तो इस m dot की वैल्यू को हम यहाँ पुट कर देंगे तो हमारा एक्सप्रेशन क्या बनेगा, रो ए VR1। ठीक है, अब हमें V1x वहां पे क्या शो करता था, हर जगह हम V1x और V2x लेके चले तो V1x क्या होती है हमारी इनिशियल वेलोसिटी x direction में, और V2x क्या होती है हमारी फाइनल वेलोसिटी x direction में। ठीक है, अब देखते हैं कि हमने पहले देख चुका है कि जेट किस वेलोसिटी से स्ट्राइक कर रहा है, अपनी रिलेटिव वेलोसिटी से स्ट्राइक कर रहा है। तो इनलेट पे जो हमें V1x निकालना है इनिशियल वेलोसिटी x direction में, तो वो क्या होगी, इसी रिलेटिव वेलोसिटी का कंपोनेंट होगी। मतलब जो ये जो हमारा VR1 है इसी का कंपोनेंट होगी कहां, डायरेक्शन ऑफ मोशन में। मतलब ये जो हमारा कंपोनेंट है VR1, इसका हम जो VR1 हमारी वेलोसिटी है इसका कंपोनेंट होगा किसका, डायरेक्शन ऑफ मोशन में, मतलब ये वाला हिस्सा। और ये एंगल क्या है हमारा, ये एंगल हम वहां से देख सकते हैं थीटा है, तो ये वाला हमारा क्या होगा VR1 cos theta, ये कंपोनेंट होगा हमारा किसका, डायरेक्शन ऑफ मोशन में। ठीक है, किसका, VR1 का कंपोनेंट है डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ। तो यहां पे मैं लिख दूंगा V1x की वैल्यू मेरी क्या हो जाएगी, VR1 cos theta, minus sign लगा देंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं V2x की, मतलब x direction में फाइनल वेलोसिटी। ठीक है, अब जब हम VR1 की कंपोनेंट लिए हैं डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ इनिशियल वेलोसिटी, तो ऑब्वियस ही बात है जो ये VR1 बाहर निकलेगा, मतलब जो हमारा VR2 बाहर निकलेगा उसका भी हम कंपोनेंट लेंगे किसका, किसमें, डायरेक्शन ऑफ मोशन में। ठीक है, तो मैं यहां पे बनाता हूं, ये होगा हमारा, यही है VR2। ठीक है, अब देखिए ये यहां से डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ कौन सा एंगल बना रहा है, फाई बना रहा है। तो ये एंगल हमारा क्या है, फाई है। तो मतलब ये वाला जो कंपोनेंट होगा डायरेक्ट रिलेटिव वेलोसिटी का कंपोनेंट जो होगा डायरेक्शन ऑफ मोशन में, वो क्या होगा, VR2 cos phi, यही वैल्यू होगी उसकी VR2 cos phi। मगर आप एक चीज ये देख सकते हैं कि दोनों के डायरेक्शन अलग है, इसका डायरेक्शन इस तरफ है, इसका डायरेक्शन अपोजिट है। तो जब ऐसा होता था डायरेक्शन अपोजिट होता था तो हम क्या करते थे, इस वैल्यू को हम क्या लेते थे, नेगेटिव लेते थे। ठीक है, तो हम यहाँ पे इस वैल्यू को पुट कर देंगे किसमें, V2x में। तो हमारा एक्सप्रेशन क्या बनेगा, ब्रैकेट में माइनस VR2 cos phi ठीक है, ये हमारा क्या बन जाएगा, एक्सप्रेशन बन जाएगा। और आगे फर्दर सॉल्व करेंगे इसको। ठीक है, अब हम देखते हैं VR1 cos theta की वैल्यू क्या होगी। यदि हम यहाँ पे वेलोसिटी ट्रायंगल देखें तो ये VR1 cos theta यही वाला हिस्सा होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये जो VR1 है वो जब उसका जो ये वाला कंपोनेंट होगा वो ये वाला हिस्सा होगा, और इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू हम बोल सकते हैं क्या, VW1 minus U1 बोल सकते हैं इसको हम। तो ये जो हमारा डिस्टेंस होगा, ये हमारा डिस्टेंस क्या होगा, VW1 minus U1, ठीक है, और यही होगा क्या, VR1 cos theta, यही तो वैल्यू होगी VW1 minus U1। तो इस वैल्यू को हम यहां पुट कर देंगे किसमें, VR1 cos theta में पुट कर लेते हैं। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी, रो ए VR1 bracket में VR1 cos theta, VR1 cos theta ये है, और इसकी वैल्यू क्या निकलेगी, ये वाला हिस्सा, मतलब VW1 minus U1। तो यहां पे मैं लिख दूंगा क्या, VW1 minus U1। ठीक है, ये जो बीच में दो माइनस साइन है, इन माइनस साइन को हम अभी से प्लस ले लेते, ठीक है, तो चलिए प्लस कर देते इसको। ठीक है, VW1 minus U1 plus. अब हम देखते हैं VR2 cos phi की वैल्यू, मतलब ये वाली वैल्यू निकालेंगे हम VR2 cos phi। ठीक है, अब ये जो VR2 cos phi होगा वो यही वाला पूरा मैग्नीट्यूड में होगा, यहां से लेके यहां तक। ठीक है, और इन लोग दोनों की वैल्यू क्या होगी, VW2 plus U2, मतलब ये वाला डिस्टेंस पूरा कितना होगा, VW2 plus U2, यही होगा मैग्नीट्यूड में। तो अब हम क्या करेंगे, VR2 cos phi की वैल्यू पुट कर देंगे VW2 plus U2। तो चलिए हम यहां वैल्यू पुट कर देते क्या, VW2 plus U2, इसको भी ब्रैकेट में रखते हैं। ठीक है, अब हम यहां से सिंपली देख सकते हैं क्या कि रो ए VR1 तो वैसे ही रहेगा, VW1 है वो भी वैसे ही रहेगा, यहां माइनस U1 है, बीच में प्लस साइन है तो आगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम यहां से U1 और U2 जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव है इसको हम कट कर सकते हैं। तो ठीक है, तो यहां से ये U1 cut जाएगा और यहां से ये U2 cut जाएगा, क्योंकि एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है। ठीक है, अब एक और चीज यहां पे हम ये देख सकते हैं कि U1 और U2 भी हमारे बराबर होते हैं, इसलिए वो कट रहे हैं, क्योंकि हम यहाँ पे एक कंडीशन देख चुके हैं क्या, velocity at inlet and outlet of the plate क्या होगी, सेम होगी, मतलब U1 U2 के बराबर होगा, इसलिए ये दो वैल्यू यहाँ पे क्या हो जा रही है, कैंसिल आउट हो जा रही है। ठीक है, तो जो हमारा अगला एक्सप्रेशन बनेगा वो क्या बनेगा, तो चलिए हम इस एक्सप्रेशन में आगे बढ़ते हैं। तो हमारा एक्सप्रेशन क्या आ जाएगा fx का, हमारा एक्सप्रेशन आ जाएगा fx is equal to Rho A VR1 bracket में यहां से क्या बचेगा हमारा VW1 plus VW2, यही दो चीज बचेगी। तो यहां पे क्या आ जाएगा VW1 plus VW2, ये हमारा क्या आ जाएगा, हमारा एक्सप्रेशन आ जाएगा force exerted by jet in direction of motion, कि जेट इस कर्व प्लेट में कितनी फोर्स एक्सर्ट कर रहा है डायरेक्शन ऑफ मोशन में, ठीक है, ये हमारा एक्सप्रेशन आ जाएगा। अब एक और चीज, ये जो एक्सप्रेशन है ये किसके लिए वैलिड होगा, कब, जब जो बीटा होगा हमारा, जो ये बीटा होगा ये 90 डिग्री से छोटा हो, मतलब क्या हो, एक्यूट एंगल हो। आप देख सकते हैं कि ये जो बीटा है जब ये अपनी इस पोजीशन पे आ जाएगा मतलब वो क्या होगा, 90 डिग्री होगा, ठीक है। मतलब जब ये अपनी इस पोजीशन पे आएगा मतलब ऑब्वियसली बात है यहां से जो वो एंगल बनाएगा वो एंगल क्या हो जाएगा, 90 डिग्री होगा। यदि इस पॉइंट को मैं और आगे लेके जाता हूं, मतलब यहां पे रखता हूं, तो एंगल कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा, ठीक है। मतलब वो क्या बन गया, ऑब्ट्यूज एंगल बन गया, मतलब वो 90 डिग्री से बड़ा हो गया। तो इसका मतलब क्या है कि अभी जिस कंडीशन में बीटा है वो कौन सी कंडीशन में है, वो अभी 90 डिग्री से छोटा है, तो वो और कौन सा एंगल है, एक्यूट एंगल है। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि ये एक्सप्रेशन में क्या होगा, VW1 plus VW2 होगा। तो ये वाला एक्सप्रेशन कब एप्लीकेबल है, कब, when beta is less than 90 degree, ठीक है। मतलब कौन सा एंगल होगा, एक्यूट एंगल, ठीक है। इस समय क्या होगा, बीटा एक्यूट एंगल होगा, तब ये एक्सप्रेशन प्लस होगा, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा दूसरा केस, ठीक है। इसी को हम बोल देते हैं, क्या ले लेते हैं, केस 2, ठीक है। अब केस 2 में हम क्या लेंगे, जब बीटा हमारा क्या हो जाएगा, 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, रेडियली हो जाएगा, वो ये इधर आ जाएगा। तो यहां पे मैं लिखता हूं when beta equal to 90 degree, जब बीटा 90 डिग्री हो जाएगा तो हमारा एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, ये जब बीटा 90 डिग्री होगा तो ये पॉइंट पूरा यहां शिफ्ट हो जाएगा, इसका मतलब जो ये VW2 का मैग्नीट्यूड है ये पूरा खत्म हो जाएगा, मतलब क्या होगा, जो VW2 है वो पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये पूरा यहां पे शिफ्ट हो जाएगा, मतलब ये इस पॉइंट पे आ जाएगा, ये जो पॉइंट, तो VW2 पूरा खत्म हो जाएगा, तो ये टर्म क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, मतलब सिर्फ VW1 बचेगा। तो हमारा Fx का एक्सप्रेशन क्या बनेगा, Fx is equal to rho A VR1, bracket में क्या बचेगा, सिर्फ VW1 बचेगा हमारा। ये हमारा एक्सप्रेशन हो जाएगा Fx का, किस केस में, जब बीटा क्या हो जाएगा, 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब एक और चीज देखते हैं, तब जब बीटा क्या हो जाएगा हमारा 90 डिग्री से बड़ा हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएगा, ठीक है। तो हम उसको क्या लिख देते हैं, केस 3 लिख देते हैं।
क्या, when beta is greater than 90 degree, ठीक है, 90 डिग्री से बड़ा है मतलब क्या हो गया वो ऑब्ट्यूज एंगल, ठीक है। इस केस में हमारा fx का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, इस केस में क्या होगा, हमारा fx का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा कि जब यहाँ पे छोटा था तो पॉजिटिव था, तो जब बड़ा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो नेगेटिव हो जाएगा। तो हमारा fx का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, यहां लिख देते हैं fx is equal to rho A V R1 bracket में VW1 minus VW2। ये हमारा क्या हो जाएगा expression, rho A VR1 VW1 minus VW2। ये किस केस में होगा, जब हमारा बीटा क्या होगा 90 डिग्री से बड़ा हो जाएगा, ठीक है। अब ये तीन चीज आई तो ऑब्वियसली बात है एक जनरल एक्सप्रेशन तो होना ही चाहिए जो ये सारी चीजों को कोऑपरेट करे। तो हमारा जनरल एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, जनरल एक्सप्रेशन हमारा क्या हो जाएगा fx का, fx is equal to rho A VR1 bracket में VW1 plus minus VW2, ठीक है। ये हमारा एक्सप्रेशन हो जाएगा rho A VR1 VW1 plus minus VW2, ठीक है। हम दोनों साइन यूज करेंगे, प्लस और माइनस दोनों यूज करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद हम देखते हैं हमारा वर्क डन, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, हमारा fx की वैल्यू का हमारा जनरल एक्सप्रेशन हो जाएगा जो सारे केस में एप्लीकेबल होगा जिसमें बीटा हमारा वेरी करेगा, ठीक है। तो इस एक्सप्रेशन को मार्क कर देते हैं, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या कैलकुलेट करेंगे, हमारा वर्क डन कैलकुलेट करेंगे। जैसे हम प्रीवियस केस में वर्क डन कैलकुलेट करते आए हैं कि fx को हम किससे इंटू कर देते हैं, प्लेट की वेलोसिटी u से इंटू कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा क्या, वर्क डन। और वर्क डन हम क्या निकालते हैं, वर्क डन पर सेकेंड निकालते हैं हम। Work done per second is equal to क्या हो जाएगा, fx into u, ठीक है। fx की वैल्यू क्या है हमारी, क्या आई है, rho A VR1 bracket में VW1 plus minus VW2 into U, ठीक है। ये हमारा एक्सप्रेशन हो जाएगा किसका, वर्क डन का।
अब इसके बाद इस केस में हम एक और तरीके से वर्क डन निकाल सकते हैं। वो क्या होगा हमारा, work done per second per unit weight of fluid striking per second. तो मैं यहां लिखूंगा क्या, work done per second per unit weight of fluid striking per second, ठीक है। हम क्या निकालेंगे, एक और एक्सप्रेशन निकाल सकते हैं, work done per second per unit weight, per unit weight per second पे हम वर्क डन निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगी, हमारा वर्क डन पर सेकंड का एक्सप्रेशन क्या है, यही है क्या, rho A VR1 bracket में VW1 plus minus 2 VW2 into U divide by, ठीक है। तो इसको देख के तो हम ये चीज बोल सकते हैं कि पर सेकंड पर सेकंड तो पहले ही कट जाएगा, क्योंकि वो per second per unit plate of the striking fluid per second है, तो ये तो कट ही जाएंगे। अब हम यूनिट वेट की बात करते हैं कि जो फ्लूइड स्ट्राइक कर रहा है कर्व्ड प्लेट को, उसका यूनिट वेट क्या होगा, ठीक है। तो वेट का हमें फॉर्मूला पता है क्या होता है, मास इंटू ग्रेविटेशन होता है, तो m into जी, और m क्या हो जाएगा पर सेकंड के कारण m dot हो जाएगा, तो पर सेकंड वाला ही होगा, और m dot हम क्या यूज कर रहे थे, यही होगा रो ए VR1, यही तो है हमारा m dot, ठीक है, इंटू जी, यही होगा, क्योंकि वेट क्या होता है, यूनिट वेट क्या होता है, मास इंटू ग्रेविटेशन, ठीक है। तो यहां से क्या होगा, ये दोनों टर्म कैंसिल आउट हो जाएंगी, ये टर्म और ये टर्म कट जाएंगे, तो एक्सप्रेशन क्या बचेगा हमारा, u by ji bracket में VW1 plus minus VW2। ये हमारा क्या निकलेगा, work done per second per unit weight of the fluid striking per second. यदि हम इसकी यूनिट्स की बात करें तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, न्यूटन मीटर बाई न्यूटन, ठीक है। ऊपर वर्क डन का, नीचे वेट था तो उसके यूनिट न्यूटन, ठीक है। एक और तरीके से हम वर्क डन निकाल सकते हैं, वो क्या होगा, work done per second per unit mass of fluid striking per second, ठीक है। अब हम वर्क डन निकालेंगे कैसे, पर यूनिट मास के लिए, ठीक है। तो इसका एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, वर्क डन का एक्सप्रेशन क्या है, rho A VR1 bracket में VW1 plus minus VW2 into U divide by per unit mass of the fluid striking per second। तो per unit mass of the fluid क्या होगा, यही तो वैल्यू होगी m dot की, रो ए VR1, ठीक है। ये दोनों टर्म हमारी कैंसल आउट हो जाएंगी, तो हमारा एक्सप्रेशन क्या बचेगा, U bracket में VW1 plus minus VW2, ठीक है, ये हमारा एक्सप्रेशन बचेगा। और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, ऊपर क्या है वर्क डन न्यूटन मीटर, नीचे क्या है पर यूनिट मास केजी, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं न्यूटन मीटर पर केजी, ये इसकी यूनिट हो जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद हम अपना अगला केस देखेंगे। क्या ये सब क्या हुआ, अभी तक हमने सिंगल सिंगल प्लेट के बारे में पढ़ा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको एक पूरे एक सर्कल की पेरीफेरी में माउंट करके पढ़ेंगे। तो हमारे लास्ट दो केस बचते हैं कि force exerted by a jet on a series of vanes, ठीक है, और उसके बाद क्या आ जाएगा, रेडियल कर्व्ड वेन्स का केस आ जाएगा। तो अभी तक के लिए इतना ही। यदि आपके कोई भी कुछ डाउट्स रहते हैं, यदि आपकी कुछ भी क्वारीज होती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम प्लानिंग कर रहे हैं कि पहला मॉड्यूल खत्म होने के बाद हम एक पूरे डाउट, जितने भी आज तक कमेंट में डाउट विटनेस हुए हैं, जितने भी रिलेवेंट डाउट्स हैं, उनके ऊपर हम एक वीडियो बनाएंगे। जैसे ही हमारा दो टॉपिक और खत्म हो जाएगा, इसके बाद दो टॉपिक हमारा क्या है, सीरीज ऑफ वेन्स वाला और रेडियल कर्व्ड वेन्स का। यदि ये दो टॉपिक खत्म हो जाता है तो उसके बाद हम डाउट वाले वीडियोस एक बनाएंगे और एक हमारा न्यूमेरिकल वाला पार्ट रहेगा जिसमें हम पूरे हर एक एक टॉपिक के एक एक न्यूमेरिकल्स कवर करेंगे, ठीक है। अभी तक के लिए इतना ही, thank you.